हेलो बच्चों बुड मॉनिंग वॉल आफ यू कैसे हैं आप सभी एट क्लास की मैट्स की शास्ते स्कूल की ओन्लाइन क्लास इस बाइशले सर में आपका स्वागत है लास्ट टाइम कल हमने जो वीडियो बनाया था उसमें देखा था एक्सराइज 1.2 के कॉस्चन नमबर 4 त मैं तो देखेंगे एक्सराइज 1.2 का कॉस्चन लंबर फाइफ अब इसमें दिया हुए हमें के मद्द्या यानि की बीच में पाँच परी में संख्या ग्याद करो हमें पाँच जो है रैस्टनल लंबर यानि 5 परी में संख्या ग्याद करनी है इसका पहला बटा तीन टू अगर मुझे रिख रिख को बिख्यां अगर ग्याद करनी हैं तो सबसे पहले हम इनके बराबर करेंगे तो बटा-3 हैं इसकी मुल्टिप्लाई जो है दो बटा-3 की गुना जो है इसके हरसे यानि चार बटा-5 के हरसे कर दीजिए यहां पर होंगया पांच के ऊपर बटा करन बत हो गमें किसके अंदरएम प्रπαयर और यहां पर हो गया 5 तिये 15 और कि उता आप यह तो preview ने की रहे हो कि को समाने के लिए अब दो बटा तीन के हर यानि 3 से चार बटा पांच की उपर नीचे मल्टिप्लाई कर देंगे तो 4 ती ये 12 पांच ती ये 15 अब चार बटा पांच जो है 12 बटा 15 के अंदर convert हो गया change हो गया हमने देखा कि दोनों का जो हर है यानि अनौमिनेटर है ये यह नॉमिनेटर है यह नॉमिनेटर है यानि कि यह अंश है और यह नीचे वाला हर है उबर वाला अंश है और नीचे वाला हर है तो हमने देखा कि हर जो है दोनों में ही समाल आ चुका है अब मुझे करना क्या है अब मुझे इनके बीच की पांच परिमें संख्याइं लिखन के दस बटा पंद्रा और बाराइब बटा पंद्रा के बीच में 5 संख्या आती है यह नहीं आती है आ यह देखते हैं एक और मैंने लिखा 10 पंद्रा उसके बाद में लिखा 12 पंद्रा तो जब मैं आगे चलने लगा 10-10-15 के बाद मेर पास आता है 11-15, अब प्रॉब्लम यहां होई ही कि यहां पर मुझे 10-15 और 12-15 के बीच में एक ही परिमे संख्या मिली, वो मिली 11-15, मुझे 5 परिमे संख्या हैं तो मिली तो मुझे क्या करना होगा इसमें प्रानिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है इसमें आपको क्या करना है कि इसको 10 बटा 15 और 12 बटा 15 को एक और बड़े नंबर से गुणा कर दीजिए यानि कि मैं आपको बताता हूं 10 बटा 15 की गुणा अगर दो से कर लेता है तो 10 बटा 15 या 20 बटा 30 आ गया है तो अब मुझे करना क्या है बीस बट्टा तीस और चोविस बट्टा तीस के बीच में पांच परिमें संख्याएं निकालनी हैं आये देखते हैं को अब येकर बर्ट तीस और चोविस बट्टा तीस के बीच में हुदि पांच परिमें संख्याई आती हैं आध्वा नहीं आती अयरु यह इंयर्टर डिंच of कि और ये चोविस स्य रज сыikk और 24 बटा-30 के बीच में जब हmäßं चलें तो यहां पर मुझे मिला 21 बटा-30ं اس के बाद मुझे मिला तरहां'll यानि मुझे अभी तक सिर्व तीन परी में संख्या मुली है तो इसमें घबरानी वाली कोई जडुरות नहीं है देखें यह जो délacı है यह आपको अपने दिमाग में करनी है इसे बार-बार करके देखने की जरुवत नहीं है मैं आपको इसलिए समझा रहा हूं ताकि आपको समझ आ जाए देखें 1997 करने पर यहां पर मैं पास्कर 20 वेट या 24 वेचे मैं मुझे 3 परी में 23 33 लेकिन अन्य नहीं मिला तो कुछ नहीं करना कि 10 बटा 15 और 12 बटा 15 की 2 की जड़ा उससे थोड़ा बड़ा नमबर 3 से गुणा करके देख लीजिए आइए देखते हैं अब जब मैंने 10 वरता 15 की 3 से उपर वी 3 से नीचे वी 3 से और 12 वरता 15 की वी 3 से नीचे भी 3 से बुड़ा की तो हम जानते 10 3-30 पंदराद 22 35 तो 15 से यहाँ 45 हो जाएगा उसके बाद में 12 की 3 से मल्टिप्लाइगा 7 D inici ga 2 कि ये तो अब हमें ये तीस बटा 45 जो ये डू बटा तीन है डेंके बड़ा दुनी fighter पंद्रा तीर पंद्रा किलैंप तो यहां भी दू अधिन है और उसके बाल में हम देखेंगे आगे यह 4 बटा 5 भी देखे 34 बटा 45 भी 4 बटा 5 ही है इसमें कबराने की कुई जूरती है देखे आप जानते हैं 15 से जब हम इसको डिवाइड करेंगे यह देखे जब हम इसको 15 से डिवाइड करेंगे जब हम इसको 15 से डिवाइड करेंगे हम देखते हैं 15 से डिवाइड करने पर यह हमारा 4 बटा 5 यहाँ पर नहीं आपाता है तो हम 9 से डिवाइड करके देख लीजे 9.36, 9.45, 45 तो 4 बटा 5 तो actually 36 बटा 45 भी 4 बटा 5 ही है अब देखो 30 बटा 45 दो बटा 3 है 36 बटा 45 चार्व बटा 5 है अब 30 बटा 45 और 36 बटा 45 के बीच में मुझे 5 रैशनल लंबर चाहिए तो देखे यह दो तो हमने रखे हैं एक लेट एंड की और एक राइट एंड की और हमने रख दिया है अब बीच में मुझे चाहिए पांच परिमें संख्या चाहिए तो 31 बटा 45, 32 बटा 45, 34 बटा 45, और ये फाइनली हमारा 35 बटा 45 तो देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, मुझे यहां बीच में पांच रेशनल नंबर मिल चुके हैं इसमें आपको फिसर रिपीट सवाल की समरी को में रिपीट कर देता हूं जब भी दो संख्याओं के, बीच में अगर परिमेंस संख्या निकालनी है तो हमें पहले उनके हर समान करने, vaig संख्या के लिए एक परिमेंस संख्या के हर से उपर-नीचे संख्या मिल जाया है, तो सब्सक्राइक से बुना करना है कि घृट से बुना करना है जिससे हमें उसके बीच में पाझ परी में संक्या संसाוכ मंठेविज ARE और ऑगाला कोश्चन है मायनस का 3 बट्टा दो और 5 बट्टा मायनस का 3 Dong इन दोलों का रभापर करने के लिए इस परिमेंसेंठ्या के हर यानि इस 3 से मैं ऊपर नीचे माइनस 3वटटा 2 को मल्टिप्लाई कर दूँआ तो मल्टिप्लाई करने पर आता है हमारा यहां पर 3 तीन दुन नो तीन दोनी 6 ये 3 प्लस का था ये 3 माइनस का था प्लस माइनस माइनस का 9 बटा 6 में पास में आ चुका है 3 बटा 2 माइनस के 3 बटा 2 को मैं माइनस के 9 बटा 6 के अंदर कनवर्ट कर चुका हूँ उसके बाद में पाच बट्टा 3 को जब मैं इस संख्या के हर से यानि 2 से उपर नीचे मंटिप्लाई करता हूँ तो देखें 5 बट्टा 3 की गुणा उपर नीचे दोनों 2 से होईगी पाद वुल 10 हो जाता है याप और 3 दोनी 6 हो जाता है तो आपने देखा 5 बटा 3 10 बटा 6 में कर्वट हो चुका है और दोनों संख्याओं के हर अब जो है समान है तो आएए देखते हैं क्या इनके बीच में मुझे 5 परिमे संख्याएं मिलती है यहां नहीं मिलती है तो देखिए 9 बटा 6 माइनस का यह रहा 9 बटा 6 और यह रहा हमारा 10 बटा 6 इसके बीच की 5 परिमे संख्याएं हमें देखे यहां पर माइनस और 8 बटा 6 एक माइनस का साथ बटा 6 माइनस का 6 बटा 6 यानि कि यह माइनस का एक हो जाएगा कटके फिर माइनस का सल्टाएं और ये माइनस का 4 बटा 6 तो इसके बीच में हमें 5 परिमे संख्याय मिल चुकी है एक दो तीन चार पांच ये पांच परिमे संख्याय हमको यहाँ पर मिल चुकी है तो इस प्रकार से आपने देखा कि दो संख्यों के बीच में परिमे संख्या किस प्रकार से निकाली जाती है अगला कॉस्चन जो है वो है हमारा के प्लस के एक बटा चार और एक बटा दो के बीच में परिमे संख्या निकाली है हमें परिमे संख्या ग्यात करनी है तो आजिए देखते हैं सबसे पहले वही हरों को समाना होगा तो एक बटा चार यहां पर हमारे पास में पड़ा है इस पर्यम्य संख्या का जो हर है 2 उसकी उपर नीचे मल्टिप्लाइ हो जाएगी और यहां पर है एक बटा दो इस पर्यम्य संख्या को हर है 4 उसकी उपर नीचे multiply हो जाएगी एक दुनी दो दो एकम दो चार दुनु आठ यहां पर एक बता हम को हम 2 कोर्म कर्म उसके बातक में 4 कम चार और 14 क्शार नुन आया यहाँ कर एक बटा दो को सब्सक्राइब कर चुके हैं कि अब हम नियाक देखता है कि हमारे 212 आठ टा बंट के भीच त्पारव दीमें और मिलती है कि यहाँ पर देखा कि दो बटा-都 Night ौLife 2.8 पुर्णी कारे करता। चार मowsत देखता हूं तो आइए정क्या 5 परीमिएक संख焼ा तो मइं beltा सधने कारे करता हूं मैं दोनों मतलब इधर भी और इधर भी बड़े नंबर से गुणा करके देखता हूं अगर मैं इसकी गुणा दो से कर देता हूं कि क्या मेरा काम बनता है यह चेक कर लेते हैं दो दुनी चार आठ दुनी सोला उसके बाद में चार दुनी कि अब हम देखते हैं कि चार बटा आठ आठ डटा जो सोला है उसके बीज में मुझे पांचपड़ी में संक्या मिलती है अत्वार में ही रेका सोब विच से पांच परिमे संख्यां चाहिए तो इस कंडूशन bipolar ने की कोई और व्श्रक्टा नहीं है हमें थोड़ी बड़े नंबर से इसको गुणा कर लेना है आई ये देखते हैं किस प्रकार से मैंने आपको लास ताइम भी बताया है इसकी उपर नीचे तीन से मल्टिप्लाई कर लेते हैं तो अब हो जाएगा तेन दो नीचे बटा में आर्टिया चोविस और चार ती ये ब यहां मेरे पास में बारा बटा चोविस क्या इसके बीच में पांच परिमे संख्याइं मेरे पास आती हैं यह चेक करते हैं 7 बटा 24 उसके बाद में 8 बटा 24 उसके बाद में 9 बचा 24 उसके बाद में 10 बथा 24 और उसके बाद में 11 बटा 24 तो यहां पर में पास 5 परिमे संख्याय आ चुकी हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, तो आपने देखा किस प्रकार से बड़ी ही सहजितावे आराम से हमने दो परिमे संख्याओं की बीच की परिमे संख्याइं ग्यात की, तो इस प्रकार से आपका कॉस्चन नंबर पांच कम्प्लीट होता है, अगला जो है कॉस्चन नंबर छे है है हमारा वह माईनस दो से पांच बड़ी परिमें संख्याइए लिखिये रही बड़ा ही लाव है यह Сबसे असज़ तो इस माइनस के दो से मुझे पांच बड़ी संख्या इतने हैं तो यह पांच परी में संख्या आपको मैंने बताया था यह पांच बड़ी संख्या निकाल लिए तो यह हुआ आपका कॉस्चन नमबर 6 और अगला जो हमारा लास्ट कॉस्चन है एक्साइज 1.2 का कॉस्चन नमबर 7 है कि 3 बटा 4 और 3 बटा 5 और 3 बटा 4 के बीच में दस परी में संख्या ग्याद करने हैं कितनी दस परी में संख्या ग्याद करने हैं तो आइए देखते हैं सबसे पहले हम इनका हर समान करतें यह तीन बटा 5 यह 3 बटा 5 इसकी जो है मल्टिप्लाई में इस संख्या के हर से कर दूँगा यानि 4 से उपर नीचे मल्टिप्लाई कर दूँगा और यह 3 बटा 4 जो है इसकी 3 बटा 4 की इस संख्या के 5 से उपर नीचे मल्टिप्लाई कर दूँगा यहां पर हो गया 3 4 12 और और geopolit यहां पर होगिया 3 चोंख 15 और पारह पड़े देखा कि 12 बटा वी यह 12 बटा 20 भी 3 बटा 5 यह अगर हम इसको 4 से करेंगे तो चारत यह 12 होता है और 4 बटे 20 होता है उसके बाद में अगर ये 15 बघ्टा 20 जो है यह भी 3 बघ्टा 4 ही है तो अगर आप इसको 5 सी डिवाइड करता है तो 50 ही ये 15 होता है और उसके बाद में 15 होता है तो प्रक्राइब देखता हूं आगे की और जब मैं भरता हूं तो मैं देखता हूं 12 बटा 20 और 15 बटा 20 के बीच में मुझे केवल 2 परी में संख्याइब मिलती है 13 बटा 20 और 14 बटा 20 लेकिन मुझे तो 10 परी में संख्याइब चाहिए मेरा इंसे काम नहीं बनना हमारा इंसे काम नहीं बनना तो मैं आपको पहले भी बताया है बड़ी संख्या से गुणा कर लीजिए दोनों परी में संख्याओं में तो यहां पर हम लेखते हैं यहां पर हम लेकर क्या थे हर समाल करने के परश्चाद में 12 बटा 20 और 15 बटा 20 लेकर क्या थे 12 बटा 20 और 15 बटा 20 की जो मैं गुणा कर देता हूं 12 बटा 20 की मैं 4 से गुणा कर देता हूं आप 2 से कड़के देखोगे तो दस नमबर नहीं मिल पाएंगे बीच में आप यह कैलकुलेशन माइन में कड़के देख सकते हैं और रख में भी करके देख सकते हैं तो आप दोनों और जो हैं उपर भी 4 से नीचे भी 4 से और यहां भी चार से यहां भी चार से गुना करके देख वीजे आपको तस परिमें संख्या मिल जाएंगी देखे 12 चोके हम जाने 48 होता है और 20 चोके होता हैpirा और 15 चोके 60 होता है और 20 चोके होता है असी तो अम मैंने तीन बटा 5 को यहां पर पूरी धरह से कंवट कर दिया हैं अर्त बटा ऐसी में और 3 बटा 4 को मैंने यहां convert कर दिया है 60 बटा 80 में दोनों और हर भी समान है आप देख रहें 48 बटा 80 और 60 बटा 80 में दोनों में हर एक समान है 80 80 अब उनके बीच की 10 परिमें संख्या निकालते हैं आए देखिए 48 और उसके बाद में आप आगे की और रक सकते हैं अब इन दोनों की बीच की मुझे 10 परिमें संख्या निकाली हैं तो देखिए 49 बटा 80 उसके बाद में 50 बटा 80 उसके बाद में 51 बटा 80 उसके बाद में 52 बटा 80 उसके बाद में 53 बटा 80 उसके बाद में 54 बटा 80 उसके बाद में 55 बटा 80 उसके बाद में 56 बटा 80 और उसके बाद में 57 बटा 80 और उसके बाद में हम देखते हैं यहाँ पर 69 बटा 80 हम देखते हैं कि हमें 10 संख है प्राप्त हुई के नहीं हुई एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नौ दस तो हमें फाइनली दो तीन बटा पांच और तीन बटा चार यानि जब कर्वाट उनको किया मैंने 48 बटासी और 60 बटासी के बीच में 10 परी में संख है इस प्रकार से हमको प्राप्त हो चुकी है और इसी के साथ जो है आज हमारी एक्सराइज 1.2 प्रशनावरी 1.2 समाथ होती है और कल हम देखे कुछ नहीं चीजें अगली एक्सराइज अगली एक्सराइज से पहले उसके मोस्ट चीजें किस प्रकार से अगली एक्सराइज होगी कोई भी वीडियो में मिस मत कीजिए लगाता क्लास लेते रहिए बाई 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 अल उफ यू गुडबाई